खाने को हम as a nutrition source मानते हैं या फिर पेट भरने के लिए सिरफ जीब के स्वात के लिए अगर हम इस चीज को समझ जाएं हमारी fitness जर्नी बहुत असान हो जाती है इसको एक example से समझते हैं लेट से ये तिल के लड़ू हैं और क्योंकि बहुत टेस्टी है बहुत ज्यादा खा लेते हैं जिसकी वज़े से उनका maintenance से ज्यादा इंटेक हो जाता है बट अब मैं इसको as a nutrition source मानता हूं देखें इसका nutrition facts बहुत ही अच्छा है 100 ग्राम तिल के अंदर 50 ग्राम के around fats मिल जाता है 25 ग्राम के around carbohydrate और 15 से 20 ग्राम के around protein मिल जाता है which is a very good source और इसका micronutrient level भी बहुत अच्छा है बहुत ही अच्छा source है calcium का, magnesium का, iron का और vitamin B6 का in fact calcium तो इसमें दूद से भी जादा है 97% अगर आप 2000 कैली पे है 97% इसी से अपका पूरा हो जाता है तो यह समझने की जुरत है कि क्या हम food को as a nutrition source मान रहे हैं या फिर सिर्फ पेट बरने के लिए जीब के स्वाथ के लिए information समझ आई, अच्छी लगी, दोसरों के साथ भी शियर कीजिए